चाय के साथ खाने के लिए हल्दी राम वाली मसाला मुणफली exact हल्दी राम जैसा टेस्ट आज में लिकर आए हुँ एकदम सीक्रेट तरीका जिससे आप ये मसाला मुणफली बहुत ही हाईजियनिक और एदम हल्दी तरीकिया से घर पे त्यार कर सकते हैं और बहुत तो बजार से कभी नहीं लाएंगे इसकी आप गैरंटी ले लो तो चलिए पूरी वीडियो लास्ट तक देखिए तो यह सूपर किस्पी और सूपर डूपर चटपटी मसाला मुंगफली वनाने के लिए मैंने ये मुंगफली के दाने कच्चे वारे लिए हैं दो कप और इसको मैं थोड़ा साफ करना होगा यानि जो इसमें छोटे-छोटे इस तरीके से टुकडे वाली मुंगफली होती है थोड़ी सी कुछ काली भी होती है तो उसको निकाल देना क्योंकि उसका टेस्ट बहुत ही जादे खराब होता है तो इस तरीके से आपको चुन लेना है और उसके बाद हम इस रेसिपी के लिए मज़ेदार सा मिक्षर त्यार करेंगे ये वह सीक्रेंट मसाला है जिससे की हल डालेंगे दो कफ मॉंख पली के लिए मसाला बताहरी हूं मैं और साथ ही राल देंगे एक चोटी चमज काली मिड्च के । जरूर से रालना है ये मसाला बिल्कुल भी च बिस Nh 딱 राना है एक चोटी चमज जल दिंगे समयच वाइन भुनी हुई नहीं है कच्छी ही है तो इन सारी सिजो को डालना है और बिना पानी डाले एक तम बढ़िया से इसको पीस लेना है चलिए इसको पीस लेते हैं यह जो सीक्रेट पाउडर है ना इससे आपकी मसाला मुंगफली में इतना गजब का तेस्ट आएगा ना कि आप मान आप क्यों ही मुंगफली डाल करके इसको पानी से एक बार गीला करना है बस एक दो बार आप मुंगफली को धो भी सकते हैं सिर्फ पानी से आपको गीला करना है भिगो की या फिर फुला के नहीं रखना है नहीं तो मुंगफली क्रिस्प नहीं होंगी इन खास बातों का ध साथ इसमें डाल देंगे दो टेबल स्पून चावल का आटा और एक टेबल स्पून कॉन फ्लॉर ये तीनों का जो मिजर्मेंट है आपको ध्यान से डालना है इतना ही होना चाहिए ताकि एकदम क्रंची और एकदम मज़दार बनेंगे आदी छोटी चमच इसमें डाल दिया ह है लाल मिट्ची पाउडर आदी चोटी चमच गरम मसाला ये मेरा होम मिट्च मसाला है आप चाहिए तो इसकी रेसिपी डिसकत्मिन में लिंक दिया है जाकर देख सकते हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर आड़ करेंगे ताकि बढ़िया सा प्यारा सा करर आ जाए तो आदी अब देंगे चाहिए तो मैंने एक चोटी चमच चमच अचल चमच मसाला लिया है इसकी रेसिपी आगई है कल ही अपलोड की है मैंने बहुत ही मज़दार बनी है बहुत सारे लोग की रिक्वेस्ट भी आई थी इसके लिए तो आप जाकर जरूर देखिए एक चोटी चमच के असपर चाट मसाला डालने की बाद तयार किया हुआ यह special मसाला जरू डालेगा बिल्कुल भी नहीं भूलना है और इसको डालकर हम इन सारे जो को अच्छी तरीके से सूखा ही मिलाएंगे कोई पानी वगरा तेल वगरा नहीं आड़ करना है बस जो भी गुटलियां बेसन में कॉन फ्लॉर में फिर चावल में है उसको हमें अच्छी तरीके से तोड़ना है पाउडर एक दम स्मूध हो जाना चाहिए तो देखिए अच्छी तरीके से मैंनिन को स्मूध कर लिया है अब तयार की हूई यानि जो गीली-गीली से मुखालिया है ना देखिए फूली हुई नहीं होनी चाहिए बस हलकी सी गीली चाहिए और यह सारी की सारे गीली-गीली मुंखफलियों को हम डाल देंगे इस पाउडर में ताकि जो पाउडर है ना वो मुंखफली की नमी से गीला हो और उसके बाद इसके उपर अच्छी तरीके से चिपक जाए एक मोटी सी लेयर इसके उपर आ जाए और मुंगफलिया बहुत क्रिस्प हो जाती है तो देखिए मैंने सारे की सारे डाल दिये हैं थोड़ा सा यहाँ पर पानी लिया है और उससे हमें क्या करना है हलका सा स्प्रिंकल करना है पहले आप इसको अच्छी तरीके से चम्मच से या फिर हातों से मिलाइए ताकि बढ़िया सी कोटिंग इसके उपर हो जाए तो काफी हद तक कोटिंग हो गई है अब हलका सा पानी लेना है दो तीन चम्मच के असपस और बस इसको इस तरीके से स्प्रिंकल कर देना है चुड़क देना है ताकि जो भी बची हुई पाउडर है न वो अच्छी तरीके से मुझफलियों के उपर लग जाए और एकदम बढ़िया क्रिस्पने सा जाएगी इसके अंदर तो इस सारा का साउडर पाउडर मैंने इसमें मिला दिया हलका सा टॉस कीजिए और अब इसको फटा फट से हम कुक करेंगे खाने के लिए ये बहुत ही जल्दी तयार होने वाली है मुझे तो रही रहा जाता है इसको बनाने के बद सब के सब टूट पड़ेंगे इसके उपर इतनी टेस्टी बनती है तो मैंने आपर हाई हिट पे तेल गरम किया है तेल एकदम गरम होना चाहिए तो बहुत ही ध्यान से मतलब बिल्कुल केरफुली आपको ये मुझफली इसमें डालनी है क्योंकि अगर आप उपर से डालनी है तो ये तेल उपर की तरफ उछड़ेगा और हाथ जल सकता है इसलिए एक साइड में डालिए धीरे-धीरे से और फ्लेम को लोटू मीडियम कर दीजे अब आप जो य काफी हद तक कब होने लगा है हलका से इनको आप जितना चाहें गोल्डन कर सकते हैं वैसी ये पूरी तरीके से क्रिस्प हो चुके हैं तो अब इनको हम किचन टावल पे निकाल लेंगे आप देख सकते इसका लूक कितना जादा अमेजिंग है उसकी कुछबू भी बहुत की समी सबादय के जीधा ना हो जाए तो मैंने थोड़ी सी और पाउडर में मुझः डाल दी है अत्छे से टौस करके फिर से तेल में डालकर शब्ते और क्रिस्प करनेंगे तो यहां देकिए हमारी मुझःतार तरीके से क्रिस्प हो ही और कापाती ज़दार रिगा तो मैं यह चाय बना रही हूं तो इस फोड़ी सी गुलाब की पंकुडिया चीनी और चाय पती पहले डाल दी है यह जो हरी वाली आप देख रहे हैं यह हरी चाय की पत्ती जो मेरे गार्डन में उखती है आप भी अजाए रहा है अच्छी तरीका से उबालना है चाय का जो कल है लिंक आप जाकर देख सकते हैं तो लीजिए हमारी चटपटी मज़िदार मुंगफली तैयार है मसाले वाली आप इसको पूरी तरीके से ठंडा कर लीजिए और गर्मा गरम चाय के साथ परोसिए मैं इसको ठंडा होने के बाद कांच की कंटेनर में भर लूगी और बिना फ क्रिस्प बने हैं यह देखें बस हाथों से इसको दबाईए यह देखें एकदम टुकडा हो गया है बहुत ही कुरकूरा बना है बहुत ही मज़ेदार बना है तो अपने धेर सारे फ्रेंड्स फेमिली को शेयर कीजेगा और आप यह वीडियो कहां से देख रहे हैं ज़रू मिर्ची पाउडर डाली अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और हलका सा टॉस कीजिए गर्मा गरम चाय के साथ इसे परोसिए सब के सब खोस हो जाएंगे रेसिपी पसंद आई तो शेयर कीजिए लाइक कीजिए और अपने सुझाओ कामेंट में दीजिए चलिए कल फिर मुल